हेलो फ्रेंट स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है विकास 3 1 टैक तो फ्रेंट्स यूट्यूब पर वीडियो अप्लोड करते टाइम हमारे माइंड में एक कन्फूजन हमेशा रहता है तो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आपके इस कन्फूजन को दूर करने वाला हूँ और आपको बताने वाला हूँ कि अपनी यूट्यूब वीडियो का अप्लोड करते टाइम आपको made for kids पे select करना चाहिए या फिर आपको no it's not made for kids पे select करना चाहिए और अगर आप kids पे select करते हैं तो आपको क्या फायदा होता है क्या नुकसान होता है मैं आपकी सारी confusion इस वीडियो में पूरी detail में दूर करने वाला हूँ तो इस वीडियो को आपको पूरा last तक जरूर देखना है और साथ में वीडियो के last में मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि आपको ये कैसे पता लगेगा किसी भी YouTube चैनल की जिस वीडियो का आप देख रहे हैं वो उसने made for kids पे select कर रखी है या no it's not made for kids पे select कर रखी है तो ये भी मैं आपको वीडियो के last में बताऊंगा तो जैसा कि आपको पता है कि मेरे इस चैनल के उपर मैं free promotion करने शुरू किये हूए है तो मेरी जो last वीडियो है उसके उपर जिसका भी पहला comment आया था उसका channel आपको मेरी screen के उपर दिखाई दे रहा होगा तो प्लीज जाके इनके channel को support करिए और इनके channel का link आपको वीडियो के description box में भी मिल जाएगा वहाँ से जाके आप इनके channel को check out कर सकते हैं और इने support करें वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे channel पे new हैं पहली बार मेरे channel के उपर आए हैं तो please मेरे channel को subscribe करें और notification bell को on करके इसे all पे set कर लें जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की update सबसे पहले मिले तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो friends मैं आपको यहाँ पे clear करने के लिए दो category में divide करके सिखाता हूं जिससे आपको अच्छे से समझ में आएगा तो सबसे पहले तो हम ले लेते हैं एक category जिसमें kids की category जो होती है उसके बारे में बात करते हैं अगर आपका kids से related channel है kids education के बारे में बता रहे हैं या फिर कोई poem का channel है kids का या फिर song का channel है kids का आपका kids category वाला channel है और उसके उपर अगर आप made for kids select करते हैं तो उससे आपको क्या नुकसान होगा क्या फाइदा होगा वो मैं आपको इस वीडियो में आगे बताने वाला हूँ तो सबसे पहले मैं आपको नुकसान के बारे में बता देता हूँ कि इससे हमें क्या नुकसान होगा तो अगर आप made for kids select करेंगे अपने channel पे अपनी वीडियो के उपर तो उसमें सबसे पहला जो नुकसान है वो है आपका community tab जो है वो ओफ हो जाएगा आप community tab के अंदर communicate कर सकते हैं अगर हम made for kids select करेंगे तो हम वो communication नहीं कर पाएंगे हमारा community tab जो है वो ओफ हो जाएगा और इसका जो दूसरा आपका नुकसान है वो है कि आपका जो कमेंट है जो आप वीडियो के नीचे comment section देखते हैं वो भी ओफ हो जाएगा मतलब आपकी वीडियो के ऊपर कोई comment भी नहीं कर पाएगा तो यह भी एक इसका बड़ा नुकसान है क्योंकि comment करने से हमें पता चलता है कि हमारी वीडियो में क्या गलतियां की हैं हमने क्या सुधार करने की जरूरत है हमें उसका feedback वहीं से मिलता है और audience से भी हम वहां से ज्यादा connect हो सकते हैं उनके comments को प नुकसान है यह होते हैं अगर आप अपनी वीडियो को made for kids करेंगे तो अब बात करते हैं दूसरी category के बारे में जिसमें मैंने रखा हुआ है टेक्स से रिलेटिड है कोई education का चैनल है gaming का चैनल है cooking का चैनल है फूट से रिलेटिड है entertainment का है किसी भी category का चैनल है तो वैसे तो आप normally समझ गए होंगे कि अगर आप made for kids करेंगे तो आपको किन-किन नुकसान से गुजरना पड़ेगा community tab आपका comment section notification यह सब अफ हो जाएगा लेकिन अगर आप no it's not made for kids करेंगे तो यह सब आपका own रहेगा तो आपको के लिए ठीक नहीं है ठीक है तो उस case में आपको YouTube की तरफ से फिर आपके उपर स्ट्राइक आ सकती है वो यूट्यूब की guidelines के according नहीं होगा तो इसलिए आपको नो पर ही रखना है नो करके ही आप अपनी वीडियो को upload करें तो अब आपको यह समझ में आ गया होगा कि हम हुआ है तो आप देख सकते हैं आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा आपका आपका प्रदैशन तो आपको पता लग जाएगा कि यह जो वीडियो है made for kids से स्लेक्ट के हुई है तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं आपको यह वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी और आपका सारा confusion दूर हो गया होगा अगर फिर भी वीडियो से कोई भी question कोई भी query है तो आप मुझे नीची comment section में comment करके पूछ सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो पसंद आई हो तो इससे एक like और शेयर ज़रूर करें थैंक यू